हेलो दोस्तों, मैं PRASHANT आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं उस टॉपिक को लेके बहुत सारे क्वेरीज भी आए, स्पेशली जब मार्केट आपका एक पर्टिकुलर रेंज में TRADE कर रहा होता है, यानी हमें LOW VOLATILE MARKET में कैसे TRADE करना है वो हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। अब बहुत सारे लोग जो नॉर्मल मार्केट में TRADE करते हैं, जैसे same type of TRADING STRATEGY use करना चाहते हैं LOW VOLATILE MARKET में। अगर आप same type of TRADING STRATEGY LOW VOLATILE MARKET में भी यूज करेंगे तो आप कितने भी एक्यूरेट TRADE क्यों ना ले लें, आपको वहां से प्रॉफिट बना पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो हमें LOW VOLATILE MARKET के लिए एक अलग सा TRADING STRATEGY फॉर्म करने की ज़रूरत होगी, तभी हम यहाँ से प्रॉफिट बना सकते हैं। अदरवाइज इस वोलेटाइल मार्केट से, यानी LOW VOLATILE MARKET से हमें प्रॉफिट बना पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तो चलिए LOW VOLATILE MARKET में हम कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं वो हम इस वीडियो में सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका बैंक निफ्टी का डेली चार्ट। हम डेली चार्ट में इस कॉन्सेप्ट को हम समझ रहे हैं कि हमें स्ट्रैटेजी कौन सा यूज करना, फिर उसका आप इंप्लीमेंटेशन किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, जिस भी टाइम फ्रेम में आप TRADE करते हैं, चाहे intraday TRADE कर रहे हो 5 मिनट या 15 मिनट या फिर 1 डे या फिर 4 आवर या फिर 1 आवर, जो भी टाइम फ्रेम आपको सही लगता है उसमें आप इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं। बस यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट और जो टेक्निक है वो समझने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे हमें बेहतर समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए, जब मार्केट में वॉलेटिलिटी रहता है तो उस टाइम पे हम डायरेक्शन के साथ TRADE करके प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पे मार्केट आपका अप ट्रेंड में है, यहाँ पे मार्केट आपका डाउन ट्रेंड में है। लेकिन जब मार्केट में कोई ट्रेंड ही नहीं रहे, वहां पे हमें कैसे TRADE करना है? जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं लगातार आपका 1 2 3 4 5 6, 6 trading sessions, 6 days market आपका एक पर्टिकुलर रेंज में TRADE करता हुआ दिखा है। अब यहाँ पे अगर आप स्पेशली ऑप्शंस बाइंग करोगे तो क्या होगा, ऑप्शंस बाइंग में टाइम देखिए आपका सबसे बड़ा दुश्मन रहता है और यहाँ पे पूरा एक्सपायरी वीक कोई मोमेंट ही नहीं आया है, मतलब यहाँ पे जबरदस्त हमें टाइम डिके देखने को मिलेगा। और चाहे मार्केट थोड़ा बहुत आपके फेवर में क्यों ना मूव कर रहा हो, आपको ऑप्शंस में क्या होगा, अल्टीमेटली आपको लॉस ही उठाना पड़ेगा। इसलिए स्पेशली जब मार्केट आपका एक पर्टिकुलर रेंज में TRADE कर रहा हो उस टाइम पे हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है। फिर हमें ऑप्शंस बाइंग करना कब है, इसके लिए हमें अलग सा एक स्ट्रेटजी यूज करना होगा, उसके ऊपर हम बाद में आएंगे। उससे पहले आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, इसके बाद मार्केट में वापस से मोमेंटम आया और अच्छा खासा मोमेंटम आया। फिर मोमेंटम दिखाने के बाद वापस से मार्केट आपका एक पर्टिकुलर रेंज में मूव करने लग गया है। यहाँ पे जो रेंज में मूव कर रहा है, यहाँ पे आपका ग्रीन कैंडल ज़्यादा है, यहाँ पे आपका रेड कैंडल ज़्यादा, फिर भी प्राइस नीचे नहीं आ रहा। मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पे गेम हो रहा है, यहाँ से मार्केट आपका नीचे ऊपर कहीं पे भी जा सकता है, हमें कुछ आइडिया नहीं है।
लेकिन अगर इस पार्टिकुलर टाइम पे अगर हम TRADE करते हैं तो बहुत सारा कैंडल में अगर आप ओपन हाई में देखें तो ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, और जो कोई भी ये डिस्टेंस कवर कर रहा मैक्सिमम कैसे कवर कर रहा, और इस वॉलेटाइल मार्केट में भी आपका क्या हो रहा है, गैप अप और गैप डाउन ज़्यादा हो रहा है, मतलब आपको मार्केट में एंट्री करने का ज़्यादा मौका ही नहीं दे रहा है। और वैसे में अगर आप ज़बरदस्ती मार्केट में एंट्री करते हैं तो आपको लॉस होने से कोई नहीं बचा सकता है। यहाँ पे हम कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं, एक बिग क्वेश्चन है जिसका हम आंसर इस वीडियो में फाइंड करने की कोशिश करेंगे। ऐसे ही अगर आप निफ्टी को देखें तो यहाँ पे प्राइस में डायरेक्शन है अपसाइड की तरफ है, लेकिन अगर आप कैंडल के साइज को देखें, ओपन हाई को देखो, तो ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, ज़्यादा कोई ओपन हाई में डिफरेंस नहीं है, यानी प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा, लेकिन आपको एंट्री करने का मौका ही नहीं मिल पा रहा, ये गैप अप के साथ डिस्टेंस कवर कर दे रहा। और अगर आप गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट में बाई साइड की तरफ एंट्री लेते हो तो फिर यहाँ पे आपका क्या होगा, जो टाइम डिके है, जो प्रीमियम डिके है, वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलेगा और अल्टीमेटली हम यहाँ पे लॉस में ही रहेंगे। यानी आपको देखने को मिलेगा कि मार्केट ने आपका 200-300 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया है, लेकिन आपको एंट्री करने का मौका ही नहीं देगा। जहां पे आप एंट्री करने के बारे में सोच रहे हैं उससे 100-150 पॉइंट ऊपर ही ओपन होगा, उतना ऊपर हमें एंट्री करने का हिम्मत ही नहीं होगा। फिर उसके बाद मार्केट में कोई मोमेंटम देखने को ही नहीं मिलने वाला। ऐसे ही जब मार्केट आपका गैप डाउन होता है, उसके बाद मार्केट आपका एक पर्टिकुलर रेंज में TRADE करना स्टार्ट कर देता है, फिर हमें ना बाई करने का मौका मिलता, ना यहाँ पे हमें सेल करने का मौका मिलता। और हमने कई बार जब हम डेली इंट्राडे वीडियो का एनालिसिस करते हैं तो कई बार हमने बोला है कि आज मार्केट आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं दिया, हमें कोई TRADE नहीं मिला। तो वैसे में हमें स्पेशल सा TRADING STRATEGY फॉर्म करने की ज़रूरत है। वो क्या है, वो यहाँ पे आपको समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, जब भी मार्केट आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता है तो यहाँ पे आपको प्रेफर करना है, अगर आप TRADE कर ही रहे हैं तो आपको फ्यूचर्स में TRADE करना है, क्योंकि फ्यूचर्स में TRADE करके यहाँ से प्रॉफिट बनाया जा सकता है। अगर आप ऑप्शंस में TRADE करेंगे, स्पेशली अगर आप ऑप्शंस बाई करेंगे, तो यहाँ से प्रॉफिट बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, फिर आपको लॉस होना यहाँ पे लगभग गारंटीड ही है। इसमें भी हम ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं, लेकिन जब रेंज के बाहर आएगा तब, उससे पहले हम नहीं कर सकते हैं। तो हमें रेंज से बाहर कब आएगा वो समझने की जरूरत है। उससे पहले एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको ऑप्शंस के बारे में डिटेल से स्टडी करना है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, उस लिंक पर क्लिक करके भी आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे हमने ऑप्शंस के बारे में एकदम जीरो से लेके एडवांस लेवल तक बताया और हमने इस तरीके से बताया कि आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं, खुद से अपना ऑप्शंस वाला TRADE जनरेट कर सकते हैं। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए। उसके अलावा वहाँ पे आपको technical analysis, chart pattern, candlestick pattern, ये सब कुछ भी मिलेगा और स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक, यानी जीरो से लेके हायर लेवल तक सब कुछ मैंने बताया और इस तरीके से बताया कि आप स्टॉक मार्केट में एज अ कैरियर के रूप में भी काम कर सकते हैं।
तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, क्या हो रहा है, प्राइस में हमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, यानी यहाँ पे ज़्यादा रेंज में ट्रेड कर रहा था, फिर रेंज धीरे धीरे कम होता दिख रहा है। और अगर आप लास्ट थ्री टू फोर डेज की बात करें तो ये आपका लगभग 100 से 200 पॉइंट के बीच में मूव करता हुआ दिख रहा है, यानी 100 पॉइंट के आसपास ही मूव कर रहा है, लेकिन जो भी डिस्टेंस कवर कर रहा है गैप अप के साथ ही। अब 100 पॉइंट में आप एंट्री कहाँ पे करोगे, आपको प्रॉफिट कहाँ पे मिलेगा। अगर आप अपर हाफ में बाई कर लेते हो तो आपको लॉस से कोई नहीं बचा सकता, लोअर हाफ में बाई करोगे अपॉर्चुनिटी मिलता है तो प्रॉफिट बन सकता, नहीं तो प्रॉफिट नहीं बन सकता। यानी यहाँ पे मैक्सिमम काम हमारा लक पे हो जाता है, यानी अगर हमें लोअर हाफ में एंट्री मिलता है तभी हम प्रॉफिट बना सकते, नहीं तो प्रॉफिट नहीं बना सकते। तो हमें लक पे काम नहीं करना, हमें यहाँ पे डेटा के बेसिस पे काम करना है। तो हमने क्या देखा है कि प्राइस में मोमेंटम ही नहीं है। अब जब प्राइस में मोमेंटम नहीं आता है तो ऐसा नहीं कि कभी मोमेंटम ही नहीं आएगा। प्राइस का नेचर क्या है? प्राइस का नेचर है मूव करना, यानी वो बहुत जल्द मूव करेगा। और प्राइस में अगर कॉन्ट्रैक्शन आ रहा तो मतलब है कि बहुत जल्द यहाँ पे हमें ब्लास्ट देखने को मिलेगा। तो अगर आप ऑप्शंस बाइंग कर रहे हैं तो जैसे ही मार्केट आपका रेंज बाउंड मूव दिखाए, आपको क्या करना है, ब्लास्ट के लिए इंतजार करना है, यानी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के लिए इंतजार करना है। जैसे यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज में आ गया तो हमें इंतजार करना है कि कब ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने को मिले। जैसे प्राइस आपको इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, जैसे इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। उससे पहले आपको ये एक पैटर्न ड्रॉ करने की जरूरत पड़ेगी। हमने इस लो और इस लो को ज्वाइन करते हुए ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया और हमने यहाँ पे तीन कैंडल जो हाई बनाया इसी हाई को और इस कैंडल का भी हाई आप ले सकते हैं, हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया और ये ट्रेंड लाइन हमें अच्छा खासा इंडिकेशन दे रहा है। तो देखिए जैसे प्राइस इसके नीचे आया, यानी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे आया, हम यहीं पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा, फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। और देखिए इसने टारगेट प्राइस को हिट भी किया, यानी हमें लगभग अच्छा खासा टाइम कोई प्रॉफिट नहीं दिया, लेकिन जैसे ही इसको ब्रेक करके नीचे आया हम अगले कुछ दिनों तक लगातार प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा मार्केट का डायरेक्शन क्लियर है। और यहाँ पे हमें क्या स्ट्रेटजी यूज करना, यहाँ पे हम सेल ऑन राइज वाला स्ट्रेटजी हम यूज कर सकते हैं। और सेल ऑन राइज आपको कब करना कब नहीं करना, इसके ऊपर भी हमने सेपरेट वीडियो बनाया, वो भी आप देख सकते हैं, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट किया जा सकता है। अगर जब प्राइस इसके अंदर है, इसके अंदर अगर आप ट्रेड करना ही चाहते हैं तो फ्यूचर्स में ट्रेड कीजिए। जब लोअर लेवल पर रहता है तो आप बाई कर सकते हैं, और जब ट्रेंड लाइन के हायर लेवल पर रहता है तो आप सेल कर सकते हैं। और काफ़ी छोटा सा और यहाँ पे आपको स्ट्रिक्ट एसएल यूज करना, अगर मार्केट आपके अगेंस्ट भी गया तो आपको ज़्यादा नुकसान ना हो, ये भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है।
वैसे यहाँ पे देखिए मार्केट नीचे आया, फिर इसके बाद मार्केट आपका एक पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड करने लग गया, यानी यहाँ पे आपका वापस से ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन हो गया। और जब लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस देखिए, ये आपका लगभग 100 से 150 पॉइंट के बीच में ही आपको मूव करता हुआ दिखा, और 100 से 150 पॉइंट के बीच में मूव करता है तो यहाँ से प्रॉफिट बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे यहाँ पे हम ब्लास्ट के लिए यानी ब्रेकआउट के लिए इंतजार करेंगे या फिर ब्रेकडाउन के लिए। जैसे हमें ब्रेकआउट मिला यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और फिर हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको ऑप्शंस बाइंग क्यों नहीं करने बोल रहा, यहाँ पे अगर आप लोअर लेवल पे बाई भी करते हैं तो आपको देखिए मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं गया और यहाँ पे ऑप्शंस बाइंग में आपको कुछ भी मिलने वाला है नहीं, अल्टीमेटली टाइम डीके होगा और उसके कारण से आपको थोड़ा बहुत लॉस ही उठाना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे हम जब भी मार्केट रेंज में रहता है तो हम ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करने को बोलते हैं। आप फ्यूचर्स में ट्रेड कीजिए या नहीं तो आप डिलीवरी में भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। सिंपल टाइप का example, similar type of example आप कहाँ पे देख सकते हैं, बैंक निफ्टी में भी देख सकते हैं। जब भी मार्केट आपका रेंज में मूव करे आपको एक पैटर्न फाइंड करना है। यहाँ पे मूव कर रहा है तो यहाँ पे हमने क्या फाइंड किया, पैरेलल चैनल पैटर्न का फॉर्मेशन हमने फाइंड किया। हम यहाँ पे ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का वेट करेंगे या फिर ट्रेड लेना है तो लोअर लेवल पे हम ले सकते हैं और हायर लेवल पे सेल कर सकते हैं, वो भी फ्यूचर्स में। और यहाँ पे ब्रेकआउट आया तो हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर जैसे रेंज पकड़ा हम ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करेंगे, जैसे ब्रेकआउट आया यहाँ पे हम वापस से ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हो, चाहे आप इंट्राडे में हो, स्विंग ट्रेडिंग हो या पोजिशनल ट्रेडिंग हो, आपको यही सारा काम करने की जरूरत है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको LOW VOLATILE MARKET में कैसे ट्रेड करना, यानी मार्केट जब आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करे तो आपको कैसे ट्रेड करना, वो आइडिया आपको मिल गया होगा। बस यही आपको सिंपल सा टेक्निक यूज करना है, फिर आपको LOW VOLATILE MARKET में कभी भी नुकसान नहीं होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।